So hey guys, this is WarriorHighRider, welcome back to my new video. तो आज हम बात करेंगे अपने रॉयल एनफील्ड की guerrilla 450 और अपने जो रॉयल एनफील्ड की classic 350 है, इन दोनों के कंपैरिजन के बारे में। इनके अंदर क्या-क्या आपको फीचर्स अलग-अलग मिलते हैं दोनों के अंदर में। आपको देखा जाए तो इसमें मतलब 60,000 का आपको अंदर दोनों बाइकों के बीच में आपको डिफरेंस मिल जाता है। आज हम इन दोनों के बाइकों के बारे में बताएंगे इनके, क्योंकि दोनों ही बाइक हमारी जो है वो अपनी बेस वेरिएंट है, ठीक है गाइस। दोनों के बारे में बताएंगे हम क्या-क्या इसमें फीचर्स दिए गए हैं, क्या-क्या इसमें फीचर्स में डिफरेंस है, ठीक है गाइस। दोनों ही बाइक के बहुत अपने अपनी जो फॉर्म में है, मतलब एक तो अपनी रोडस्टर बाइक हो गई और एक अपनी क्लासिक रॉयल एनफील्ड की हो गई। दोनों ही बाइक अपनी परफॉर्मेंस में बढ़िया है, ठीक है गाइस। अपनी जो classic 350 है वो भाई आज तक अभी अभी तक इसको लोग खरीद रहे हैं, लेकिन इसमें किसके अंदर बस एक फीचर्स नहीं है, अब किक हटा दी गई है इस बाइक के अंदर, ठीक है गाइस। चलिए बात करते हैं हम सबसे पहले अपने guerrilla 450 के बारे में, जिसके अंदर आपको क्या-क्या मिल जाता है। तो रॉयल एनफील्ड जो अपनी गोरिल्ला है उसकी जो हेडलाइट है उसको वो आपको आरी बैजिंग के साथ एलईडी हेडलाइट आपको मिलने वाली है, कुछ इस तरीके की हाई बीम लो बीम दोनों आपको मिल जाती है। एलईडी आपको इंडिकेटर्स मिल जाते हैं इसके अंदर, ठीक है, जो कि हैजार्ड फीचर्स के साथ आते हैं, जिससे कि अपने चारों इंडिकेटर जल जाते हैं आगे पीछे के। आफ्टर मार्केट आपको लगवाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। साथ ही बात करते हैं हम अपने classic 350 की हेडलाइट के बारे में, जो कि आपको हैलोजन बल्ब के साथ सर्कल शेप में हेडलाइट, क्रोम कलर की हेडलाइट आपको मिल जाती है, जो कि हैलोजन बल्ब के साथ आती है। और आपको जो इंडिकेटर है वो भी आपको हैलोजन बल्ब के साथ हैजार्ड फीचर्स के साथ मिल जाते हैं, पायलट लैंप मिल जाते हैं इसके अंदर। बाकी ऑल ओवर देखा जाए तो भाई इसकी अपनी अलग जगह है और अपनी guerrilla 450 की अपनी अलग जगह है, ठीक है गाइस। और साथ ही बात करते हैं हम अपनी guerrilla 450 के अपने बैक पे आते हैं वापस। तो इसके जो फ्रंट के सस्पेंशन है इसके ऊपर आपको कवर्स मिल जाते हैं और यहाँ पर आपको जो सस्पेंशन है टेलीस्कोपिक सस्पेंशन मिलने वाले शोवा कंपनी के, ठीक है गाइस। वहीं देखा जाए तो अपनी रॉयल एनफील्ड की जो 350 क्लासिक है उसके जो सस्पेंशन है वो भी आपको टेलीस्कोपिक मिल जाते हैं, लेकिन वो आपको शोवा कंपनी के नहीं मिलते दोनों ही बाइक में। लेकिन आपको कंपैरिजन में देखा जाए तो रिफ्लेक्टर लाइट आपको सेफ्टी के पर्पज़ पे फ्रंट के सस्पेंशन में दे दी गई है। साथ ही बात करते हैं हम इसके guerrilla 450 के जो अपना फ्रंट का टायर है वो आपको सीएट कंपनी का टायर मिल जाता है, रेडियल टायर मिल जाता है जो कि ट्यूबलेस आता है, जिसका साइज़ आप देख सकते हो 120 70 17 का आपको फ्रंट का टायर मिलने वाला है। ट्यूबलेस टायर के साथ ये बाइक आती है। 17 इंच का आपको अलॉय मिलने वाला है फ्रंट का, जो कि अलॉय के साथ आता है। और साथ ही और बात करें हम इसकी फ्रंट की डिस्क के बारे में, जो कि आपको बाइबर की ही ब्रेकिंग मिलने वाली है फ्रंट में। साथ ही बात करते हैं हम इसकी फ्रंट की डिस्क के साइज़ के बारे में, जो कि आपको 310 mm की फ्रंट की डिस्क का साइज़ मिल जाता है, जो कि काफ़ी बड़ा है, विद एबीएस ब्रेकिंग सिस्टम इसमें आपको मिलने वाला है। साथ ही बात करते हैं हम अपनी रॉयल एनफील्ड classic 350 के फ्रंट के टायर के बारे में, जो जो कि टायर साइज़ आप देख सकते हो 100 90 19 का आपको फ्रंट का टायर मिलने वाला है, ठीक है। सीएट कंपनी का आपको टायर मिल जाता है, लेकिन ये विद ट्यूब मिलता है आपको, ट्यूबलेस नहीं है ये, ठीक है, क्योंकि इसमें आपको स्पोक्स व्हील मिल जाते हैं। साथ ही बात करते हैं हम इसके फ्रंट के व्हील के बारे में, जो कि आपको 19 इंच का ब्लैक कलर का स्पोक्स व्हील मिलने वाला है। अब बात करते हैं हम इसकी फ्रंट की ब्रेक के बारे में, जो कि आपको फ्रंट की जो ब्रेक देख सकते हो आपको बाइबर की ब्रेकिंग मिलने वाली है इसके अंदर, और 300 सौ एम की डिस्क मिल जाती है विद एबीएस ब्रेकिंग सिस्टम भी आपको classic 350 के अंदर बाइक के अंदर मिलने वाला है, ठीक है गाइस।
साथ ही बात करते हैं हम इसके कलर ऑप्शन के बारे में। इसके अंदर आपको दो कलर ऑप्शन देखने को मिल जाते हैं बेस वेरिएंट के अंदर, एक तो जो कि आपके सामने है, दूसरा आपको येलो रिबन इसके अंदर मिल जाता है। मतलब एक कलर आपको जो कि आपके सामने है सिल्वर कलर का और दूसरा आपको येलो रिबन मिल जाता है। साथ ही देखा जाए तो आपको जो classic 350 है इसके अंदर अभी आपको दो कलर ऑप्शन मिल जाते हैं, एक तो आपका जो कि आपके सामने है रेड कलर और दूसरा कलर इसके अंदर आपको हेल्सियन ग्रीन कलर आपको मिल जाता है। अब बात करते हैं हम इसके इंजन के बारे में, जो कि अपनी guerrilla 450 है उसके इंजन के बारे में, जो कि आपको ब्लैक कलर का रॉयल एनफील्ड का इंजन इस बाइक के अंदर आपको मिलने वाला है, जो कि आप देख सकते हो यहाँ पर फोर फिफ्टी टू सी सी का single cylinder liquid cooled D S engine आपको मिलने वाला है, जो कि प्रोड्यूस करता है 39.47 bhp power 8000 RPM पे। साथ ही बात करें हम इसके मैक्सिमम टॉर्क के बारे में, जो कि आपको 40 NM maximum torque 5500 RPM पे मिल जाता है और साथ ही इसमें आपको इंजन काउल भी मिल जाता है। ठीक है गाइस, अब बात करते हैं हम अपने classic 350 अपने बेस मॉडल के इंजन के बारे में। इंजन तो मेरे को लग रहा है कि सब में सेम ही होता है, जो classic 350 है वो भी आपको सिंगल सिलेंडर 349 सीसी का आपको सिंगल सिलेंडर इंजन मिलने वाला है, जो कि प्रोड्यूस करता है 20.2 bhp power 6100 RPM। और साथ ही बात करें इसके मैक्सिमम टॉर्क के बारे में, जो कि आपको 27 NM maximum torque 4000 RPM पे इसमें मिलने वाला है classic 350 के अंदर। अब बात करते हैं हम अपने guerrilla 450 के फ्यूल टैंक के बारे में, जो कि आपको 11 लीटर का फ्यूल टैंक इसके अंदर मिलने वाला है। ठीक है गाइस, जिसके ऊपर आप देख सकते हो रॉयल एनफील्ड की बैजिंग आपको मिल जाती है, ई ट्वेंटी की नॉमिंग मिल जाती है, फ्यूल टैंक का और आपको ब्लैक कलर का मिलने वाला है। ठीक है, जिससे अपना खोल के अपना फ्यूल वगैरह आप फिल कर सकते हो, फ्यूल इंजेक्शन सिस्टम मिल जाता है। और साथ ही आप देख सकते हो जो Royal Enfield Classic 350 है उसका जो फ्यूल टैंक है वो आपको रॉयल एनफील्ड की बैजिंग ग्लोसी रेड कलर का आपको फ्यूल टैंक मिलने वाला है। रॉयल एनफील्ड की बैजिंग भी आपको ब्लैक कलर की थ्री में आपको मिलने वाली है। और फ्यूल कैप है वो आप देख सकते हो, जो टैंक की फ्यूल टैंक की जो कैप है वो आपको क्रोम कलर की मिलने वाली है। ई ट्वेंटी की नॉमिंग भी आपको इसके अंदर मिल जाती है। ठीक है, साथ ही ये जो फ्यूल टैंक है वो आपको 13 लीटर का फ्यूल टैंक मिल जाता है। और साथ ही बात करते हैं हम इसकी हैंडलिंग के बारे में, जहाँ पर आपको स्विचेस देख सकते हो आप, इसमें आपको रेड कलर के स्विचेस मिल जाते हैं, ब्लैक कलर के स्विचेस मिल जाते हैं अपने, और यूएसबी चार्जर भी इसके अंदर आपको मिल जाता है, जिससे आप अपने इंस्ट्रूमेंट कंसोल भी आप देख सकते हो। कुछ इस तरीके का आपको एनालॉग प्लस डिजिटली आपको इंस्ट्रूमेंट कंसोल मिल जाता है। ऑन करके मैं दिखा देता हूँ, जिसके अंदर आपको सारे फीचर्स देख सकते हो आप। इसमें ए बी एस मोड भी देखने को मिल जाता है, फ्यूल गैज भी देखने को मिल जाता है, स्पीडोमीटर भी देखने को मिल जाता है। और ठीक है गाइस, और की इसके आप देख सकते हो ड्यूल की के साथ ये classic 350 आने वाली है। उसी तरह आप बात करें हम अपने guerrilla 450 के स्विचेस के बारे में, तो स्विचेस मेरे को सारे सेम ही लगे, लेकिन इसके अंदर आपको एक्स्ट्रा फीचर्स मिल जाते हैं जिससे अपना इंस्ट्रूमेंट कंसोल कंट्रोल कर सकते हो। एम का बटन इसमें मिलने वाला है और हैजार्ड फीचर्स का लाइट का भी यहाँ पर आपको स्विच मिल जाता है। एक्सीलेटर भी राइड बाय वायर इसके, इसके अंदर आपको मिलने वाला है। लेफ्ट हैंडलिंग में देखोगे तो वैसे ही इंडिकेटर के हॉर्न के स्विच आपको इस बाइक के अंदर मिलने वाले हैं। इसके अंदर आपको टाइप सी का चार्जर मिल जाता है guerrilla 450 के अंदर, और जो classic 350 थी उसके अंदर आपको यूएसबी चार्जर मिल जाता है। और साथ ही बात करें हम इसके इंस्ट्रूमेंट कंसोल के बारे में, जो कि आपको एलईडी और प्लस एनालॉग देखने को मिल जाता है कुछ इस तरीके का, जिसके अंदर आपको न्यूट्रल लाइट देखने को मिल जाती है, इसी के अंदर दिए गए हैं। और फ्यूल गैस देख सकते हो, एबीएस मोड देख सकते हो और काफ़ी सारे इंडिकेटर्स का भी स्विच आपको देख सकते हो। इसके अंदर आपको फीचर्स है, काफ़ी सारे फीचर्स इस बाइक के अंदर आपको देखने को मिल जाती है, क्योंकि भाई इसके अंदर आपको नेविगेशन फीचर्स नहीं मिलता। ये अपना गोरिल्ला 450 का बेस वेरिएंट है। इसके अंदर इंस्ट्रूमेंट कंसोल ये वाला दे रखा है, क्योंकि भाई जो टॉप मॉडल है उसका इंस्ट्रूमेंट कंसोल अलग है, जिसमें आपको जीपीएस नेविगेशन आप देख सकते हो। साथ ही बात करते हैं हम अपने रियर ब्रेक लीवर के बारे में, जो कि आपको ब्लैक कलर का मेटल का मिल जाता है, ठीक है गाइस। और फुटरेस्ट के बारे में बात करें तो रबड़ के फुटरेस्ट आपको मिलने वाले हैं और जो पीछे का पिलियन राइडर है वो आपको मेटल का ब्लैक कलर का फुटरेस्ट इस बाइक के अंदर मिलने वाला है। साथ ही बात करें कंपैरिजन में classic 350 का, आप देख सकते हो जो फुटरेस्ट है और रियर ब्रेक लीवर है वो आपको मेटल के मिलने वाले हैं और जो फुटरेस्ट है वो आपको रबड़ के फुटरेस्ट आपको राइडर और पिलियन राइडर के इस बाइक के अंदर classic 350 के अंदर देखने को मिल जाते हैं। अब बात करें हम इनके एग्जॉस्ट के बारे में, guerrilla 450 का एग्जॉस्ट आपको थोड़ा सा पतला और स्लिम मिल जाता है, ठीक है, ज़्यादा ज़्यादा जगह नहीं घेरता ये बाइक के अंदर। इसके ऊपर आपको वैसे तो ये भी मेटल का ही है, जिसके ऊपर आपको कवर मिल जाता है स्टील स्टील का, जिससे भाई राइडर के और पिलियन राइडर के ना जले लैग वगैरह, ठीक है गाइस। और उसी तरह हम देखें अपना classic 350 के एग्जॉस्ट को, तो आपको क्रोम कलर का एग्जॉस्ट आपको देखने को मिल जाता है, जैसे अपने बुलेटों में आता है वैसे एग्जॉस्ट इसके ऊपर आपको मिलने वाला है क्रोम कलर का, जिसके ऊपर आपको स्टील की आपको कवर मिल जाता है, जिससे लैग वगैरह पिलियन राइडर और राइडर के ना जले, ठीक है गाइस। और ज़्यादातर मैं आपको बताऊं कंपैरिजन में तो अपनी जो बुलेट है, मतलब एक classic 350 है, उसके अंदर आपको ज़्यादातर मेटल का ही सामान मिलेगा guerrilla 450 के अकॉर्डिंग, क्योंकि भाई guerrilla 450 के अंदर आपको मडगार्ड वगैरह है वो थोड़े बहुत आपको प्लास्टिक के मिल मिल जाएंगे। अब बात करते हैं अपने Royal Enfield Classic 350 के सीट के बारे में, जो कि आपको 805 mm की सीट हाइट आपको मिलने वाली है इस बाइक के अंदर। ड्यूल सीट मिल जाती है, काफ़ी कंफर्ट सीट है, लॉन्ग टर्म आप लॉन्ग राइड वगैरह आप जा सकते हो 1500 किलोमीटर। साथ ही बात करें अपनी guerrilla 450 की सीट के बारे में, ये आपको ये आपको 780 mm की सीट हाइट मिलने वाली है, लेकिन ये सीट है जो आपको सिंगल सीट ही मिलती है, ठीक है गाइस। और लॉन्ग राइड करने में भी इसमें कोई दिक्कत वगैरह नहीं होगी 1500 किलोमीटर चलाने में, ठीक है। इसमें आपको बैक रेस्ट नहीं मिलता, classic 350 के अंदर आपको देख सकते हो बैक रेस्ट मिल जाता है। और ये जो बाइक है आपको सिंगल चैनल एबीएस के साथ मिलती है classic 350, और ये अपने ड्यूल चैनल के साथ मिलती है guerrilla 450। पीछे के जो इंडिकेटर है वो आप देख सकते हो, और पीछे का जो मडगार्ड है, टेल टाइडी है, वो आपको मेटल की इस बाइक के अंदर मिलने वाली है काफ़ी मजबूती के साथ। और नंबर प्लेट का ऑप्शन भी देख सकते हो, पीछे भी इंडिकेटर आपको एलईडी मिल जाते हैं इसमें आपको। और साथ ही बात करें अपनी classic 350 के, यहाँ पर आप देख सकते हो ये पीछे का जो मडगार्ड है वो आपको मेटल का मिलने वाला है, ब्लैक कलर का। पीछे के जो इंडिकेटर है वो हाइलोजन बल्ब के मिल जाते हैं। टेल लाइट के बारे में बात करें वो भी आपको हाइलोजन बल्ब के साथ ही आपको टेल लाइट इस बाइक के अंदर मिलने वाली है। बात करें हम अपने classic 350 के पीछे के टायर के साइज़ के बारे में, जो कि आपको 120 80 18 का पीछे का टायर का साइज़ आपको मिल जाता है, लेकिन विद ट्यूब मिलता है क्योंकि अपनी स्पोक्स व्हील के साथ है। और साथ ही जो पीछे का अलॉय है वो भी आपको अठारह इंच का अलॉय मिल जाता है। पीछे की तरफ आप देख सकते हो ड्रम ब्रेक दे रखी है, पीछे की तरफ आपको डिस्क नहीं मिलती उस बाइक के अंदर।
साथ ही बात करते हैं हम अपनी गोरिल्ला 450 के टायर के साइज़ के बारे में, जो कि आपको जो रियर का टायर है वो भी आपको सीएट का ही टायर आपको रेडियल टायर मिलने वाला है, जिसका साइज़ 160 60 आर सेवनटीन का आपको ट्यूबलेस टायर मिल जाता है। ब्लैक कलर के आपको अलॉय मिल जाते हैं 17 इंच के, ठीक है गाइस। और साथ ही बात करते हैं हम इसके रियर की ब्रेक के बारे में, जो कि आपको बाइबर की ही ब्रेकिंग मिल जाती है 270 एम एम की डिस्क के साथ विद एबीएस ब्रेकिंग सिस्टम। ये जो बाइक आपको डुअल चैनल एबीएस के साथ मिलती है और क्लासिक 350 है वो आपको सिंगल चैनल एबीएस के साथ मिलती है बेस वेरिएंट। और लेफ्ट साइड में आप बात करें तो यहाँ पर आपको ग्रैब रेल मिल जाते हैं सेफ्टी के पर्पज़ पे, और जो सस्पेंशन है वो आपको मोनोशॉक सस्पेंशन इस बाइक के अंदर मिलने वाला है विद एडजस्टेबल। अपनी हाइट और राइड के हिसाब से आप एडजस्टेबल कर सकते हो गोरिल्ला 450 के अंदर। सेम आपको फुटरेस्ट मिल जाते हैं, गियर लीवर आपको मेटल का मिल जाता है, डबल स्टैंड भी इसके अंदर आपको मिलने वाला है मेटल का, ब्लैक कलर का सिंगल साइड स्टैंड भी आपको मिलने वाला है। 6 गियर के साथ ये बाइक आने वाली है, ठीक है गाइस। और पहला डाउन है, बाकी 5 अप है। उसी तरह हम बात करें अपनी क्लासिक 350 के लेफ्ट प्रोफाइल के बारे में, जहाँ पर आप रियर में देख सकते हो साइड गार्ड आपको मेटल का मिलने वाला है, काफ़ी बढ़िया और काफ़ी सेफ्टी के पर्पज़ पे आपको दिया गया है। साथ ही बात करते हैं हम इसके सस्पेंशन के बारे में क्लासिक 350 के, जो कि आप देख सकते हो twin tube evolution shock absorber 6 step adjustable preload आपको मिलने वाला है, अपनी राइड और हाइट के हिसाब से एडजस्टेबल आप कर सकते हो। और बात करें हम इसके गियर लीवर की, जो कि आपको 5 गियर के साथ ये बाइक आने वाली है, मतलब आपको मिलती है, पहला डाउन है बाकी 4 अप है। और जो फुटरेस्ट है वो भी आपको रबड़ के रॉयल एनफील्ड की बैजिंग के साथ आपको रबड़ के फुटरेस्ट राइडर और पिलियन राइडर के इस बाइक के अंदर मिलने वाले हैं। बात करें हम इसके स्टैंड के बारे में, तो इसके अंदर आपको साइड स्टैंड और डबल स्टैंड दोनों इस बाइक के अंदर मिल जाते हैं क्लासिक 350 के अंदर। ओके गाइस, और जो फ्रंट का मड गार्ड है वो उसके अंदर मेटल का मिल जाता है मैट क्लासिक 350 के अंदर। और जो गोरिल्ला 450 का मड गार्ड है वो आपको ग्रे कलर का प्लास्टिक फाइबर का आपको मिल जाता है, ठीक है गाइस। साथ ही बात करते हैं हम अपने क्लासिक 350 के ग्राउंड क्लियरेंस के बारे में, जो जो कि 170 mm की ग्राउंड क्लियरेंस है। और उसी तरह हम गोरिल्ला 450 की ग्राउंड क्लियरेंस के बारे में बात करें तो गोरिल्ला 450 की ग्राउंड क्लियरेंस 169 mm की ग्राउंड क्लियरेंस आपको गोरिल्ला 50 के अंदर आपको मिल जाती है। इंजन काउल दोनों बाइक में आपको मिलने वाला है, एक में आपको प्लास्टिक फाइबर का मिल जाता है गोरिल्ला 450 के अंदर, और जो क्लासिक 350 है अपनी 2024 मॉडल उसके अंदर आपको मेटल का मिलने वाला है इंजन काउल, ठीक है। साथ ही बात करते हैं हम अपने कार्ब वेट के बारे में दोनों बाइक के, तो गोरिल्ला 450 का आपको 185 केजी का कार्ब वेट मिल जाता है। साथ ही बात करते हैं अपने क्लासिक 350 के कार्ब वेट के बारे में, जो कि आपको 195 केजी का कार्ब वेट बाइक के अंदर मिलने वाला है, ठीक है गाइस। और बात करें हम इसकी top speed के बारे में, तो जो क्लासिक 350 है उसकी जो top speed जाने वाली है वो आपकी पड़ती है 125 किलोमीटर पर आवर की। बाकी बात करें हमने गोरिल्ला 450 की top speed के बारे में, तो आपकी top speed उसकी 150 अबव की top speed जाने वाली है, बाकी राइडर पर डिपेंड है। ओके गाइस, साथ ही बात करते हैं हम लास्ट में इनकी प्राइसिंग के बारे में, तो एक्स शोरूम आपको रॉयल एनफील्ड की क्लासिक 350 2024 मॉडल का जो एक्स शोरूम प्राइस है वो आपको पड़ता है one lakh ninety three thousand eighty rupees. साथ ही बात करते हैं हम on road price के बारे में, Delhi के अंदर जो उसका on road price है वो आपको पड़ता है दो लाख बीस हज़ार एक सौ छत्तीस रुपये का।
साथ ही बात करते हैं अपने guerrilla 450 Royal Enfield की जो आती है अभी रिसेंटली में लॉन्च हुई उसके प्राइस के बारे में। जो उसका on road price आपको Delhi के अंदर पड़ रहा है वो पड़ता है आपको दो लाख अस्सी हज़ार पाँच सौ इक्कीस रुपये का, ठीक है। साथ ही बात करते हैं हम उसके एक्स शोरूम प्राइस की, तो आपको दो लाख उनतालीस हज़ार रुपये का आपको एक्स शोरूम प्राइस इंडिया के अंदर मिल जाता है। सो गाइस ये थी मेरी एक छोटी सी इन्फॉर्मेटिव वीडियो अपनी guerrilla 450 और अपनी classic 350 की वीडियो कंपैरिजन के बारे में। होप्स आप सबको वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगी होगी। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में किसी और sports bike, sports car, scooter, scooty के साथ। Till take care, bye bye, रब राखा।